यह तुम्हा इतना चोर उचक्का और गिरहकत बन सके हैं आजी इसलिए निकाला है स्कूल से इस देज में पढ़ाई लिखाए करने वालों को मिलता क्या है सारी जिंदगी मापाप की दौलब तो महिनत को बर्बाद करके लड़के डिगरी हासिल करते हैं उसके बाद उसके बाद नोकरी के लिए ठोकरे खाते हैं आदी जिनने की पढ़ाई में गुजर जाती है आदी जिनने की ठोकरे खाने में गुजर जाती है तो क्या फादा इसका पड़ाई हासिल करके? उल्टा, पड़ाई लिखाई हासिल करने के बाद मैंनत मज़ूरी करते हैं शर्माती है क्योंकि दिमाग के दीवार पर डिगरी की छाप लग जाती है क्या फादा इसका स्कूलों पड़ाई हासिल करके? तुम्हारे साथ रहे के क्या फाइदा है? क्या बनेगा ये? चोरू चक्का वैसे भी आज के जमाने में कौन पढ़ाय लिखाई करके सादू संद बन जाता है? सबी बेमान बनते हैं, पढ़ाय लिखाई करके बेमानी के नहीने तरीके निकालते हैं मैंसे जिक बात बता हूँ, आजकल के जमाने में उसी बच्चे को पढ़ना चाही जिसके बाप के बाद दौलत का ठेर लगा हूँ ताकि पढ़ाय लिखाई पूरी करके अपने बाप की पुर्शी पर जाके बढ़ जाए और पढ़े ले खेट डिगरी वाले नौजवानों का अपना खुलाम बना कर उपर हुकूमत करें इसलिए मैं अपने बेटे को अपनी यूनिवस्टी में पढ़ा रहा हूँ ताकि यह बढ़ा होकर किसी के नौकरी नी करेगा अपना बिजनस अपना कारवार खुद करेगा अपने दिमाग के बल पर अपनी उंग्लियों के आउसारों से